इंडियन TV न्यूज, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।
नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडियन टीवी न्यूज। आइए आपको ले चलते हैं aaj ki badi khabar पर।
भोगपुर में गन्ने के खेत में 12 दिन से लापता युवक का शव मिलने से गांव में मच गया हड़कंप। परिजनों का रो रो कर हुआ बुरा हाल। ज्ञानगंगा विद्या मंदिर इंटर कॉलेज भोगपुर के पीछे गन्ने के खेत में 12 दिन से लापता युवक का शव मिलने से गांव में हड़कंप मच गया। मिली जानकारी के अनुसार खेत में चारा करने गए लोगों ने शव देखा तो ये घटना पूरे गांव में फैल गई। मौके पर पहुंचे लोगों ने पुलिस चौकी भीकमपुर को जानकारी दी। मौके पर पहुंची पुलिस टीम ने शव शिनाख्त जयपाल सैनी भोगपुर के रूप में की है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। चौकी प्रभारी मनोज कुमार नोटियाल ने जांच शुरू कर दी है।
इसी तरह देश दुनिया की हर खबर को जानने के लिए देखते रहिए इंडियन टीवी न्यूज। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ।
इंडियन TV न्यूज, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।